हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं एसर शर्वी सेंटर सर्वी सेंटर में आपका स्वागत है मैं हूं मरजीत प्रमुतर प्रदेश गोरखपुरसी आज वीडियो में जानने वाले एर कनेशनल के कुछ टर्बल सुट के चेकिंग करने के बारे में जैसा कि आप लोग देख सकते रहेंगे बहुत से एसी है एरियर कोड है एरियर कोड में बहुत से मानुल के हैं इसमें वन वाइवन चेक करेंगे कौन से इसके बारे में जानने वाले हैं अगर आपको इसके बारे में मालूम है तो वीडियो को स्क्रिप्ट कर सकते हैं नहीं मालूम है तो पूरा वीडियो देखिए आपके लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं तो अब देसकते रहेंगे हमारे पास यहां पर पुरा चार्ट है यहां पर डिटर स्कोड दिखा हुआ है इसमें आपको विंडू यह सी इस पर अब दे सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है विंडो यह सी लिखा हुआ है वो फोल्टी हो सकता रहे या के वल खराब हो सकता रहे लिखा हुआ है यह खराब होगा या फिर वायर जो रहता है कट हो सकता रहेगा यह विंडू एसी का नॉर्मल बेसिक साफ है उसके बाद आता है है this holiday this is a media company ρ इसlà है इसमें हमारी एसको कुछ कर रहा है इसमें ब्लिंग फिर्चाइब कर रहें कर रहेंगे इसमें कर दिंग यह सकता रहे ंब्लेचर इसाथ होगने रहा है तो इस तरह से प्रोलम हो सकता रहा है उसके बाद आता है green LED light ब्लेंक की along से कि लिखा हुआ है रुषरा नीचे देखते रहेंगे लिखा हुआ है ग्रीन LED blink along with operation LED इसमें भी जो है green light अगर ब्लिंक कर रहा है इसे में तो इसका प्रोलम रूम टंपरेचर सेंसर फाल्टी हो सकता रहेगा यानि कि विंडू यह यह फिर इसी हो गया मीडिया का नॉर्मल जो रहता है यह दो यह सी में प्रोलम है गर एरियर तो कर रहा है तो रूट्परेचर अगर ग्रीन लाइट लगा हुआ ग्रीन लाइट है लीडी रहता है वह ब्लिंग कर रहा है तब भी इस तर से प्रोलम हो सकता रहेगा उनली ग्रीन लाइट लेडी जो ब्लिंग हो रहा है एक मिनट में लो करनेशन में आईडी यू मोटर फॉल्टी केबल कर्ट फीडबैक नर्ट रिस यह तीन फाल्ट हो सकते रहेंगे खाली बस औली ग्रीन लाइट ब्लिंक कर रहा है इक मिनट में तो नीचे आता है हमारा श्चाहिए नौर्मल इन विल्ड हाउस रहता है श्चाहिए उसमें भी दे सकते रहेंगे एफ्ट कर रहा है यह फ्यट हो गया यह व्थी सब्सक्ता हो सकता रहेगा इसमें देसकते रहेंगे या इंडूर का रहता है उसका प्रोलोम हो सकता रहेंगा उसी तरह से आता है देसकते रहेंगे जम्प्रि और इसकी मैं घूणी से जैने सबस्क्राइंना memmi 189 है जो कर रहा है तो किसे सुरिषिक्स से कामदर str7 संचोर करता है है उसका एरीर हो सकता रहेगा और तो है वाइल सेंसर हो सकता रहेगा यह ठोब्रेजर संकता रहे इसमीजागा ऐगा इसमीजर Commodore C E92 E1 ons के लिए ब्लौर मोटर के लिए कल सेंसर के लिए ठेंपसका लिए इयुवन दाओ इथंचोर प्रिक्षण सेंसर लमसम सेमी आपको मिल जा रहा है उससे पास देख सकते रहे हैं कि इसमें अगर डिजितल नहीं है सिर्फ एलेडी लाइट लगा हुआ है तो कंडिशन में लाइट जो है बिलिंक करता है रहे हैं दो स्क्रम लाइट उसकता रहा है यह निस तरस अब इसको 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 स्टॉप करके यहां देख सकते रहेंगे क्या-क्या प्रोलम में लिखा हुआ है उज्जी तरह देख सकते रहेंगे हैं और कॉलिंग माउंटेड एर कनिश्नर यानि कि जो इस्प्लीट एसी आता है माउंटेट टाइप रहता है यह दो टन का इस प्लीट एसी है ओल्ड मॉडल में इसमें भी आता है स्टेंड एर कंशनर आए देख सकते रहें फ्लोर फ्लोर इस्ट्यंडिट एर कंशनर अधिया आप देख सकते रहेंगे पास पहाँ कुछ सेफ डेजिशन वाल माउंटिंग मौडल का है याँ अब भी देखते हैं या फिक्स है या फिक्स है य से वन यह फ्चेंवन फेवन्ड जो भी मौडल का है इसमें देखते रिटेल में लिखा हुआ है जो भी एक ही मारॉल के टाइप के आपको फार्ट देखने को मिल रहा है इसको आगे लास्ट में आपको प्रेट के लिए दिखाया जाएगा पीसी में क्या प्रोलम हो सकता रहेगा एक्षन क्या ठीक करेंगे क्या प्रोलम हो सकता रहेगा तो चेक रूम सेंसर वायरिंग चेंज करेंगे अगर सेंसर वायरिंगर सही है तो उसका रूम सेंसर रहते हैं उसका फ्रोलम हो सकता रहे खराब सकता रहेगा इसे वन बाईवन चेक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे वहल्य रखर वायरिंग करेंगे सब्सक्राइबする उसका रहेगा Mrs € और को अधीम kसम करेंगे देखा प्रोलम सकता रहाब उसका रहे तो शी सब्सक्राइ ने कि ब्लान कोफरा ni सब्सक्राइब करेंगे इस तरह से देखने को मिलता है थोड़ा मोला डिपरेंस हो सकता रहे जो भी माडूल पले कौनकों से सब्सक्राइब करें देख सकते हैं क्या क्या लिखा हुआ है यहां पर कनेक्टर नहीं फिक्स होगा लूज रहेगा तो कंडिशन में भी हमारे एरियर करेंगा आपनों प्रॉपर वर्क नहीं करेंगा प्रोलों क्रियेट हो सकता रहेगा तो इसके भी हमें जो है चेक कना चाहिए प्रफर फिक्स होना चाहिए या लूज नहीं होना चाहिए पीछे बाग साइपार दिख रहा है राउंड किया हूँआ है यहां तो रेजिस्टेन्स है तो आगे हम दिखाते हैं कैसा रहता है इसा कनेक्स विन्डू एसी के कंट्रोल पीसीवी बोर्ड है यहां पर जो SMD दिखा रहा था SMD कर रहा था SENSOR कोई सेंसर खराब होगा और सही रहेगा फिर भी एरिया को रहा कर रहा है उसमें देशकते रहें कि आप लिखा हुआ SMD series room sensor for signal यानि कि यहां से जो देशकते रहेंगे room sensor के लिए signal यहां से देता है resistance लगा हुआ ऐसी यह भी खराब रहेगा तो problem create होता है SMD type का है यह सब चीज़े हमें चेक करना चाहिए अगर नहीं की चल रहा है प्रोडम कर रहा है तो sensor वारा नहीं वर कर रहा है तो window SC का power supply है देशकते रहेंगे यहां पर relay kind damage due to यानि कि relay जो रहता है जो relay है रिले है अगर यह खराब होने कि क्या क्या करना हो सकते रहेंगे शॉट सर्कीट वायरिंग वायरिंग जो है इसका गलत रहेगा या लूज कनेक्शन टर्मिल लोगरा इस पार का रहा है लूज कनेक्शन रहेगा या सॉर्ट सर्कीट है इसका तो इस तर सिसके जो relay रहता है यह खराब हो जाता है यह बोल्टेज का अगर बोल्टे जाता है तो इसे हमें चेक करना चाहिए चेंग कर रहा है तो इसे यह शो कर रहा है तो कर रहा है कर रहा है तो कई कर रहा है इसी हमें चेक करना चाहिए यहां पर लिखा हुआ है प्रlection रहा है क्या क्या करना चाहिए ओर आ को कट करेंगे में फीडबैक वायर कट हो सकता रहेगा मोटर जया क्वावर हो सकता रहा हुआ हम्हआ है या फिर ट्रेल वर्ण unc सब्सक्राइब करता हूं आपको जरूर जाने सिखने को मिला है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर सकते हैं नहीं तो डिस्लाइब कर सकते हैं और इस तरह से अब दो जो जो सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जो बेल आता है उसको आउन कर दे आल नोटिफिकेशन जो आता है उसको आउन कर दे जिसे कुछ सा भी तरह से थिर्कली वीडियो बनाए तो आपके पास बेच सके आप एप वीडियो नय लोग पास शेयर करें जो लोग ऐसी फिल्ड में आना चाहते हैं सब काम जाना चाहते हैं सीखना चाहते हैं आप ही नए लोग का है पर जरूर करें आज आपका दिन सूब हो थैंक्यू फरवाज़ाइब